आसमान के काले घने बादल, तेज कड़कती हुई बिजली के तूफान और उबलते हुए लावे के बीचों बीच मौजूद चट्टान पर सीना ताने एक इंसान खड़ा हुआ था। उसने एक लॉन्ग Black रंग की हुडी पहनी हुई थी और उसकी आंखें दहकते हुए अंगारों के लाल रंग में चमक रही थी। उसने अपना सिर हल्के से ऊपर किया और उस खौफनाक मंजर को देखते हुए अपनी भारी आवाज के साथ कहा, मेरा नाम है Deva the Demon और इस दुनिया के लोग मुझे डेविल के नाम से जानते हैं। उद्धरण चिन्ह। इस दुनिया पर मैंने लाखों साल अपनी हुकूमत की, मेरी ताकत का सामना कर सके ऐसा इस दुनिया में कोई नहीं था। इस दुनिया में छोड़ो, इस ब्रह्मांड में कोई नहीं था। अपनी अपार शक्ति से मैंने इंसान, राक्षस, यहाँ तक देवताओं को भी अपना बंदी बनाया। उद्धरण चिन्ह। लेकिन मेरी एक गलती और मैं अपना सब कुछ खो बैठा। अपनी ताकत, अपना रुतबा, यहाँ तक अपनी हुकूमत भी। अपनी बेशुमार ताकत में आकर मैंने इस दुनिया को बनाने वाले ईश्वर को चुनौती दे दी और उस लड़ाई में हारने के बाद मेरे पास मेरा कुछ नहीं बचा। थोड़ा उदास होकर कहा, जो कभी सभी को गुलाम बनाकर रखता था, आज वो खुद उन Supreme God's का गुलाम बन चुका है। थोड़ा गुस्सा करते हुए कहा। अचानक से उसके जेब में रखा मोबाइल बजा। उसने उस खास मोबाइल को बाहर निकाला। वो मोबाइल काले रंग था और उसके आसपास लाल और नीले और नीले रंग की लाइट चमक रही थी। उसने अपने मोबाइल में देखा और उसे दिखाई दिया एक नोटिफिकेशन जिस पर लिखा था, माइकल की डील खत्म हुई, उसे नरक की भट्टी में डालने का वक्त आ चुका है। उस नोटिफिकेशन को देखते ही उसके चेहरे पर एक ईवल स्माइल आ गई। उसने अपना मोबाइल अपने जेब में रखा और वहां से एक चुटकी बजाकर गायब हो गया। रात के दो बजे मुंबई शहर में मुंबई की दो बहुत ही खतरनाक गैंग्स मुंबई के बीच पर एक दूसरे के ऊपर ताबड़तोड़ फायरिंग कर रही थी। दोनों ही गैंग में 200 से भी ज्यादा लोग मौजूद थे। वहां कई सारी गाड़ियां खड़ी थी और वो सभी लोग उन गाड़ियों को कवर की तरह यूज करके एक दूसरे पर गोलियां चला रहे थे। माइकल ने क्रेजी तरीके से ए के फोर्टी सेवन से गोलियां चलाते हुए अपने लोगों से हंसते हुए कहा, ही हा ही हा हा, मुझे कोई नहीं हरा सकता। मैंने Deva से सौदा किया है, इस मुंबई का सिर्फ एक ही किंग होगा, माइकल। उसके ये कहते ही उसके आदमी जो दूसरी गैंग पर गोलियों की बौछार कर रहे थे, उन्होंने आपस में बातें करते हुए माइकल को देखकर कहा, ये अचानक बॉस को क्या हो गया, कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हैं, इनका दिमाग तो ठिकाने पर है ना। तभी उसके बगल में खड़ा पीटर माइकल को देखते हुए उससे कहता है, पहले बॉस ऐसे नहीं थे, पर जब से वो Deva से मिले तभी से उनमें ये बदलाव आ गया। अब वो किसी से भी नहीं डरते, फिर चाहे उनके सामने कई सारे हथियारबंद लोग आ जाए। वो जैसे ही ये कहता है उस बीच पर धुंध छाने लगती है। धीरे धीरे करके पूरा बीच धुंध के आगोश में आ जाता है। उस धुंध को देखकर माइकल को किसी की याद आ जाती है और डर से उसकी आंखें बड़ी होने लगती है।
उसने तुरंत हड़बड़ाते हुए अपने मोबाइल को बाहर निकाला और उसमें तारीख देखी। उसने जैसे ही आज की तारीख देखी उसने वैसे ही डरते हुए कहा, वो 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 आ चुका है मुझे अपने साथ ले जाने के लिए। जब माइकल ये सब कह रहा था तब उसके सिर पर डर से पसीना छा रहा था, उसका गला सूख रहा था। इतने सालों के बाद आज फिर उसे मौत से डर लग रहा था। धुंध के अंदर से माइकल के लोगों को एक काला साया अपनी ओर बढ़ते हुए दिखाई दिया। माइकल ने तुरंत डरते हुए अपने सभी लोगों से चिल्लाकर कहा, खत्म कर दो उसे। उद्धरण चिन्ह। उसके ये कहते ही उसके आदमी अंधाधुन उस काले साये पर गोलियां चलाने लगे। कई सारी गोलियां चलाने के बाद भी जब वो साया आगे बढ़ने से नहीं रुका तो ये देखते ही वो सभी लोग डर के साथ माइकल से कहने लगे, आखिर ये ये है कौन? माइकल डर के साथ उस साये को देखकर कहता है, मेरी मौत। तभी उसे उस काले साये ने डर भर देने वाली आवाज में कहा, जब मैं शिकार पर निकलता हूं तो दुनिया की कोई ताकत मुझे अपने शिकार तक पहुंचने से नहीं रोक सकती, अपनी लाल आंखें दिखाते हुए कहा। उसने माइकल की ओर देखा और उससे कहा, तुमने अपने लोगों को बताया नहीं माइकल कि मैं कौन हूं और क्या क्या कर सकता हूं। माइकल और उसके आदमी उसकी लाल आंखें देखकर डर रहे थे। माइकल ने देवा से डरते हुए कहा, मुंह मुझे प्लीज माफ कर दो, मैं मैं मरना नहीं चाहता। माइकल के सभी लोग डरते हुए भी देवा को शूट किए जा रहे थे, पर उनकी गन से निकली गोलियां देवा से एक फीट दूर आकर हवा में ही जम जा रही थीं। देवा ने एक ईवल स्माइल की ओर माइकल को अपनी लाल दहकती हुई आंखें दिखाकर कहा, मरना तो कोई भी नहीं चाहता, पर एक ना एक दिन मरना तो सभी को है माइकल। वैसे भी मैंने तुम्हारे साथ सौदा किया है। उस सौदे के हिसाब से मैंने तुम्हें हर वो चीज दी जिसकी ख्वाहिश तुमने मुझसे की थी और उसके बदले में मैंने तुमसे तुम्हारी आत्मा मांगी थी। उसने अपने हाथ में एक तलवार समन की जिसके आसपास लाल सुलगती हुई आग जल रही थी। उस तलवार के हैंडल पर एक दो सींग वाले Demon का लोगो बना हुआ था। उसकी उस तलवार को देखकर माइकल जोर जोर से अपनी जान की भीख मांगते हुए चिल्लाए जा रहा था, मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, मैं मरना नहीं चाहता। देवा अचानक से माइकल के पास गया और फटाक से अपनी उस सुलगती हुई तलवार से माइकल का सिर अलग करते हुए उससे कहा, अब जाकर नरक की भट्टी में जलो। इतना कहते ही वो उसका सिर अलग कर देता है। ये देखते ही वहां मौजूद माइकल के लोगों की आंखें फटी की फटी रह जाती है। उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे उनकी इतनी सारी गोलियां चलाने के बाद भी वो इंसान मरा नहीं। कैसे वो अचानक से माइकल के पास चला गया, कैसे माइकल का सिर कटने के बाद वो राख में बदलने लगा। देवा ने हल्के से अपना सिर घुमाकर माइकल के लोगों की ओर देखा। उसकी लाल आंखों को देखकर वो सभी लोग डर से कांपने लगे। डर के मारे उनके हाथ पैर भी काम नहीं कर रहे थे। देवा ने अपने पॉकेट से अपना मोबाइल बाहर निकाला और उसमें आए एक मैसेज को देखकर कहने लगा, ओ, एक और इंसान जिसे मेरी मदद की जरूरत है। इतना कह के उसने अपनी चुटकी बजाई और उसके बजते ही देवा वहां से गायब हो गया और वहां मौजूद सभी लोग देवा को भूल गए, उन्हें कुछ भी याद नहीं रहा।
माइकल के लोग उसे चारों तरफ ढूंढ रहे थे पर उन्हें कहीं भी माइकल दिखाई नहीं दिया। वो सभी लड़ाई छोड़कर माइकल को ढूंढने लगे। उधर दूसरी ओर देर रात चार बजे मिस्टर विक्रम जो अपनी प्रेग्नेंट वाइफ प्रिया के साथ वापस अपने घर आ रहे थे क्योंकि किसी ने उन्हें कॉल करके कहा था कि उनके डैड मिस्टर भरत बजाज को हार्ट अटैक आया है। ये खबर मिलते ही वो बिना ज्यादा सोचे रात में ही कार से मुंबई आने के लिए निकल पड़ते हैं। वो कार चलाते चलाते अपनी प्रेग्नेंट वाइफ प्रिया की परवाह करते हुए उससे कहते हैं, प्रिया तुम्हें पुणे में ही रुक जाना चाहिए था। मैं किसी को भी कह के तुम्हें कल मुंबई बुलवा लेता। खामखा तुम मेरे साथ इतनी रात को परेशान हो रही हो, वो भी ऐसी हालत में। तभी प्रिया उससे कहती है, आपने और डैडी जी ने जो कुछ मेरे लिए किया है उसके सामने तो ये कुछ भी नहीं। विक्रम प्रिया की उस बात को जैसे ही सुनता है वो उससे थोड़ा नाराज होते हुए कहता है, ये गलत बात है प्रिया, तुम बार बार ये कह के मुझे बता रही हो कि तुम्हारे पेट में जो बच्चा है मैं उसका असली पिता नहीं हूं। माना कि मैं उसका बायोलॉजिकल फादर नहीं हूं पर उसके लिए मैं अपनी जान भी दे सकता हूं। वो जैसे ही ये कहता है एक ट्रक अचानक से बिना हेडलाइट जलाए ही सामने से आता है और एक जोरदार टक्कर विक्रम की कार में मारता है। उस टक्कर के पड़ते ही विक्रम की कार आउट ऑफ कंट्रोल होकर जंगल में चली जाती है और जाकर धड़ाम से एक पेड़ से टकरा जाती है। टू बी कंटिन्यूस। अगर प्रिया के होने वाले बच्चे का पिता विक्रम नहीं है तो फिर कौन है और विक्रम ने प्रिया से शादी क्यों की? ट्रक ने विक्रम की कार को गलती से टक्कर मारी थी या फिर ये किसी की सोची समझी साजिश थी? क्या विक्रम ही Deva का अगला शिकार है? बहुत से सवाल है और बहुत से जवाब, सो बने रहे Supreme Level के साथ और नेक्स्ट चैप्टर पढ़ना न भूले। कमेंट में बताएं कि Story कैसी लगी।